ये जो प्रोजेक्ट आप देख रहे हो ये पूरा का पूरा एक स्मार्ट पार्किंग है। इस स्मार्ट पार्किंग को बनाने के लिए पूरा PLC और साथ ही साथ में इसका पूरा प्रोसेस को दिखाने के लिए SCADA सिस्टम का इस्तेमाल किया गया है। अब ये जो स्मार्ट पार्किंग है इसमें होता क्या है कि जो भी व्हीकल है, व्हीकल जैसे यहाँ पे गेट पे आएगा और गेट से जैसे एंट्री करेगा, आप देख सकते हो यहाँ पे गेट ऑटोमेटिकली ओपन हो गया। और गेट के ओपन होने के बाद व्हीकल आके यहाँ पे पार्क हो जाएगा और पार्क होने के बाद आप SCADA सिस्टम में देखेंगे वहाँ पे जो ऑक्यूपाइड स्पेस है, मतलब कि जो हमारा पार्किंग सिस्टम है उसमें एक व्हीकल ऑलरेडी पार्क हो चुका है। अब इसके बाद यदि दूसरा व्हीकल आता है तो यहाँ पे जो हमारा गेट है, गेट ओपन हो जाएगा। गेट ओपन होने के बाद आप देखोगे जो पार्किंग सिस्टम है वहाँ पे दो कार पार्क हो चुका है और अभी के टाइम पे हमारे पास में वहाँ पे चार स्पेस अवेलेबल है, मतलब कि इस पार्किंग में अभी के टाइम पे चार और व्हीकल पार्क हो सकता है। अब यदि कोई भी व्हीकल यहाँ से मूव आउट करता है, मतलब कि बाहर जाता है, तो आप देखोगे यहाँ पे गेट ओपन हो चुका है। साथ ही साथ में जो मेरा SCADA सिस्टम है वहाँ पे आप देख सकते हो कि जो स्पेस है, स्पेस बढ़ गया, मतलब कि चार से अब पाँच हो चुका है। अब ये जो स्मार्ट पार्किंग सिस्टम है इसको पूरा का पूरा स्टूडेंट के द्वारा बनाया गया है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ स्टूडेंट बैठे हुए हैं और इनको ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जा रहा है। दोस्तों आप लोग बहुत दिनों से कमेंट कर रहे थे कि सर आपके पास में आके कैसे ट्रेनिंग लेंगे। देखिए मेरा पर्सनली अभी के टाइम पे ट्रेनिंग सेंटर कोई भी नहीं है, लेकिन आप लोगों के कमेंट की वजह से मैंने दो तीन ट्रेनिंग सेंटर को विजिट किया और उनका जो वहाँ पर प्रोसेस है पूरा चीज़ों को देखा। उन सभी को देखने के बाद मैं सर के पास में आया और इनका जो ट्रेनिंग सेंटर है मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि यहाँ पे पूरा चीज़ें प्रैक्टिकली सिखाया जा रहा है। तो ये सब चीज़ें देखने के बाद मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जिससे कि इसके बारे में आप लोगों को मैं प्रोवाइड कर सकूँ, मतलब कि इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकूँ। तो ये जो सर है इनके द्वारा पूरा यहाँ पे स्टूडेंट को ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जा रहा है। तो इनके बारे में थोड़ा सा बेसिक चीज़ें हम समझ लेते हैं कि सर का क्या क्या वर्क एक्सपीरियंस है, क्या क्या ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं। तो सर थोड़ा सा आपके बारे में बताइए।
जी, मेरा नाम मोहम्मद ज़फ़र अली है और मैं इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन सेक्टर में पिछले 11 साल से काम कर चुका हूँ और हमने यहाँ नोएडा सेक्टर टू में ट्रेनिंग सेंटर खोला है, जिसमें हम PLC, HMI, VFD, SCADA, instrumentation, panel की वायरिंग हो गई, पैनल डिज़ाइनिंग हो गई, कंप्लीट हम इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन की ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं। और हमारे यहाँ जो वेंडर्स है वो टॉप मोस्ट वेंडर्स के PLCs हम रखे हैं, HMI रखे हैं, SCADA रखे हैं। ओके, तो आपको हम अपने पैनल्स वगैरह दिखा देते हैं। आप देखिए, ये जो पैनल है ये PLC स्टेशन वन है, इसमें हम सीमेंस की दो PLC यूज़ कर रहे हैं। ये PLC का हमारा पैनल है। ओके, और इस पैनल को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास सीमेंस की एक HMI स्क्रीन है। ये HMI स्क्रीन से हम पूरे प्लांट को ऑपरेट करते हैं। और हमारे पास सिस्टम्स वगैरह है जिसके थ्रू हम प्रोग्राम करते हैं PLC के अंदर और HMI की स्क्रीन वगैरह डिज़ाइन करते हैं। एक और PLC स्टेशन है, आप देख सकते हैं डेल्टा कंपनी की है और ये उसको कंट्रोल करने के लिए हमारे पास डेल्टा की HMI स्क्रीन है। ये भी एक सिस्टम है प्रोग्राम करने के लिए। ये एल कंपनी की PLC और HMI की पैनल है। और ये है हमारा HMI for servo station. ये सर्वो मोटर को अगर आपको रन करवाना है तो ये पैनल हम यूज़ कर रहे हैं।
ये हमारा जो पैनल है ये मित्सुबिशी कंपनी की है, मतलब मल्टीपल वेंडर्स की हम चीज़ें रखे हैं जिस पे अच्छी क्वालिटी की हम ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं।
तो सर मैं जैसा कि देख सकता हूँ यहाँ पे आपने अलग अलग कंपनियों का VFD SCADA सिस्टम रखे हैं, साथ ही साथ में बहुत सारे पैनल भी रखे हैं पूरा प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देने के लिए। ऐसा ट्रेनिंग सेंटर तो मैंने कहीं देखा नहीं है फिलहाल के टाइम पे, तो ये तो आप बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। सर आप क्या मुझे ये बता सकते हैं कि यदि मुझे यहाँ पे ट्रेनिंग करना है तो मेरा क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, मतलब कि कौन-कौन से स्टूडेंट आके यहाँ पे आपके द्वारा ट्रेनिंग ले सकते हैं, थोड़ा सा बेसिक बता दीजिए इसके बारे में।
देखिए, ये ट्रेनिंग इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन की ट्रेनिंग जो जनरली स्टूडेंट्स जो करते हैं वो आईटीआई, डिप्लोमा और बीटेक पास आउट करते हैं या फ्रेशर रहते हैं वो भी करते हैं। इसमें जो ब्रांचेस आ रहे हैं वो electrical, electronics, mechatronics, instrumentation, mechanical, okay, ये सारे ब्रांचेस इसमें फॉलो होते हैं। ये सारे बच्चे जो है कर सकते हैं इसकी ट्रेनिंग।
और इसके अलावा सर ये बताइए कि अगर मैं पर्सनली किसी कंपनी में वर्क कर रहा हूँ तो वर्क करते करते क्या मैं आपका जो ये PLC सिस्टम है उसके मैं ज्ञान ले सकता हूँ, मतलब नॉलेज प्राप्त कर सकता हूँ?
देखिए, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स को हमने ट्रेनिंग दे दिया है जो ऑलरेडी 10 साल 8 साल अपने मेंटेनेंस में टाइम दे चुके हैं, लेकिन उन्हें पता है कि इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन का आज टाइम बहुत डिमांड है, तो वो स्पेशली आते हैं सीखने के लिए। हमारे जो संडे बैचेस जो चलते हैं वो ज़्यादातर वो एक्सपीरियंस लोगों के लिए।
मतलब सर आप ऐसे ऑप्शन रखे हैं कि अगर हम वर्क कर रहे हैं करंटली में और करंटली वर्क करने के टाइम पे संडे के दिन जब छुट्टी रहता है, हमारा हॉलीडे रहता है, तो आपके पास में आए और ट्रेनिंग ले सकते हैं ऐसे करके। तो जो आपका सर ये प्रोसेस है ट्रेनिंग का, तो अगर मान लो कि हम रेगुलर बेसिस पे आके यहाँ पे ट्रेनिंग लेते हैं तो उस समय हमें कितना टाइम लग जाएगा, कितना टाइम पीरियड लग जाएगा पूरा चीज़ें सीखने के लिए?
देखिए, ट्रेनिंग की जो ड्यूरेशन है वो हम तीन टाइप की ट्रेनिंग रखे हैं। एक वो जो समर इंटर्नशिप करना चाहते हैं या विंटर ट्रेनिंग करना चाहते हैं तो वो वन मंथ और 45 डेज का होता है। उसमें हम सर्टिफिकेट प्रोवाइड करते हैं ट्रेनिंग के बाद और उसमें PLC और एक HMI और कुछ वायरिंग्स वगैरह सिखाते हैं। लेकिन आप अगर थ्री मंथ्स की ट्रेनिंग करोगे तो वो जॉब ओरिएंटेड ट्रेनिंग रहेगी।
तो सर आपके तरफ से कौन सा सर्टिफिकेट हमें प्रोवाइड किया जाएगा जिससे कि हमें इन फ्यूचर अगर उस सर्टिफिकेट के लिए जाते हैं तो वो वैलिड रहेगा कि नहीं रहेगा, थोड़ा सा ये चीज़ें बताइए आप।
सर्टिफिकेट 100% वैलिड है, हम लोग रजिस्टर्ड है गवर्नमेंट के पास, हमारी कंपनी रजिस्टर्ड है। आपको थ्री मंथ्स की सर्टिफिकेट मिलेगी जिसमें सारी चीज़ें मेंशन रहेगी कि आपने ये ये चीज़ें यहाँ ट्रेनिंग की है, ये ये चीज़ें कवर किया है।
अच्छा सर, जो आप ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे वो पूरा प्रैक्टिकली रहेगा कि थियोरिकली रहेगा?
देखिए, आपने कॉलेज में बहुत थ्योरी पढ़ा है, ठीक है, तो यहाँ जो है ज़्यादातर हम प्रैक्टिकल पे फोकस करते हैं। यहाँ की ट्रेनिंग जो है आपको 80% आपको प्रैक्टिकल दिखेगा, 20% थ्योरी है, क्योंकि थोड़ा चीज़ों की थ्योरी के बारे में हमें पढ़ाते हैं।
तो सर एक्चुअली क्या होता है कि जो थ्योरी हम पढ़ते हैं तो भूल जाते हैं, लेकिन अगर ऑन बोर्ड जैसे कि ये पैनल सर कर रहे हैं अभी प्रैक्टिकल वर्क करते हैं तो वो चीज़ें हमारे माइंड में कैच हो जाती है और याद भी होता है। तो बेटर यही रहता है कि अगर हम ट्रेनिंग प्रोवाइड करें तो 90% तक अगर प्रैक्टिकल करते हैं और 10% थ्योरिकली करते हैं तो वो चीज़ें होता है माइंड में कैच हो जाती है। और इससे अलावा सर क्या आप ऑनलाइन ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करते हैं?
हाँ, हमारे यहाँ जो है वीक में तीन बैच चलते हैं जो ऑनलाइन बैचेस हैं।
ऑनलाइन में क्या है कि आप ऐसे आप ट्रेनिंग करोगे, आपको समझ में डिफरेंस नहीं आएगा कि आप ऑनलाइन कर रहे हो। इस क्वालिटी की आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, आपको सारी चीज़ें सामने दिखेगा आप ट्रेनिंग करोगे तो।
तो क्या सर ऑनलाइन ट्रेनिंग में आप प्रैक्टिकली भी दिखाते हैं वर्क करते हुए कि बस ऐसे बता देते हैं?
देखिए, ऑनलाइन ट्रेनिंग में जैसे कि अगर बच्चे दूर है तो हम उनको ये फैसिलिटीज़ देते हैं कि अगर थ्री मंथ्स की ट्रेनिंग है तो आप एक काम करो, ज़्यादा से ज़्यादा जो सॉफ्टवेयर वाली चीज़ें हैं वो आप ऑनलाइन कर लो, और जो लास्ट के कुछ मंथ बचेंगे या लास्ट के कुछ डेज बचेंगे उस वक्त हम क्या करते हैं, बोलते हैं कि आप पंद्रह दिन टाइम निकाल के आप यहाँ आ जाओ, आपको रहने की फैसिलिटीज़ वगैरह हम करवा देंगे, आप आके वो पंद्रह दिन में आप कंप्लीट प्रैक्टिकल कर सकते हो।
हम्म।
और जो बंदे आते हैं पंद्रह दिन के बाद, पंद्रह दिन के लिए, वो दिन भर यहाँ बैठ के प्रैक्टिकल करते हैं सुबह से लेके शाम तक। तो उनकी जो थ्री मंथ्स की जो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है वो फिफ्टीन डेज जो है बहुत होता है, इनफ होता
मतलब सर कि जो आप ट्रेनिंग दे रहे हो उसमें कोई टाइम पीरियड नहीं रखे कि भाई आओ दो घंटे के लिए भी पढ़ना है, ऐसा कुछ नहीं है। आप सुबह से आओ शाम तक पढ़ के यहाँ पे आराम से जा सकते हैं।
है। मैं बता रहा हूं कि हमारे जो रेगुलर बेसिस पे स्टूडेंट्स है, ये तो संडे वाले स्टूडेंट्स है, रेगुलर बेसिस वाले क्या है कि वीक में वो तीन क्लास करते हैं, एमडब्ल्यूएफ या टीटीएफ, चार चार घंटे का। लेकिन अदर डे में अगर सिस्टम अवेलेबल रहा तो फोन करके पूछ लेते हैं कि सर क्या हम आज आ सकते हैं प्रैक्टिस करने के लिए, तो उनके लिए सिस्टम अवेलेबल है। हमारे पास बहुत सारे सिस्टम है प्रैक्टिस करने के लिए, हम छोड़ देते हैं, क्या फ़र्क पड़ेगा, प्रैक्टिस करेंगे तो और अच्छा रहेगा।
सर मैं एक चीज़ और जानना चाहता हूँ कि यदि कोई यहाँ पे आके ट्रेनिंग लेता है तो उसके करियर में क्या ग्रोथ होगा?
देखिए, करियर ग्रोथ ऐसा है कि जो बंदा जैसे कि ऑलरेडी प्रोडक्शन और मेंटेनेंस में काम कर रहा है, तो प्रोडक्शन मेंटेनेंस में क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी अगर फ्रेशर बंदा ज्वाइन कर रहा है तो उसकी सैलरी क्या होगी, ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े बारह हज़ार की होगी, दस हज़ार की होगी। और अगर आप प्रोडक्शन में एक बार गए तो आपकी करियर ग्रोथ उसमें क्या है, आप डायरेक्टली आप पाँच से छः साल भी अगर अपना टाइम दे रहे हो तो ज़्यादा से ज़्यादा सैलरी जाएगी तो बीस से पच्चीस हज़ार तक जाएगी। ओके, इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन में अगर आप पाँच साल छः साल आप अपना टाइम दे देते हो तो आपकी सैलरी पचास पचपन साठ, उसकी कोई लिमिटेशन नहीं है, क्योंकि जितना अच्छा काम करोगे उतना अच्छा इसमें ग्रोथ है। स्टार्टिंग सैलरी जो है पंद्रह से बीस हज़ार तक मिल जाता है, ठीक है। जो डिप्लोमा हो या बीटेक हो, उसके कोई लेवल, ऑटोमेशन में कोई लेवल नहीं है, जितना आप जानते हो उस हिसाब से आपको पैसा मिलेगा, लेकिन बेसिक सैलरी जो है वो पंद्रह से बीस तक मिलती
तो सर आपके तरफ से कोई ट्रेनिंग मतलब ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद जॉब वॉब लगने का कुछ गारंटी वारंटी है सर?
है। जॉब लगने की तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है। हम जो भी कंपनीज के साथ कांटेक्ट करके रखे हैं वो सारे ऑन रोल जॉब प्रोवाइड करते हैं, सारे बड़े बड़े automation.
मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पे नहीं होगा, पूरा ऑन रोल जॉब होगा।
जी जी, ऑन रोल जॉब होगा और सारे बड़े बड़े ऑटोमेशन कंपनीज है जो ऑटोमेशन के पैनल्स बनाते हैं, और आपको जो जॉब मिलेगा वो प्रोजेक्ट इंजीनियर का जॉब मिलेगा। ऐसा नहीं कि आप कोई कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे कॉन्ट्रैक्टर के अंदर वायरिंग कर रहे हो, आपको प्रोजेक्ट इंजीनियर का जॉब मिलेगा। आप साइट पे जाके खुद ऑटोमेशन करके आओगे। यहाँ तो जॉब की हंड्रेड परसेंट गारंटी है। हमारे यहाँ एक स्टूडेंट है जिनका ऑलरेडी प्लेसमेंट हो चुका है और ट्रेनिंग अभी उन, उनकी कुछ बाकी थी, तो वो अभी आके वो संडे संडे आके ट्रेनिंग कर रहे हैं। आप इनसे चाहो तो बात कर सकते हो।
तो हेलो भाई, कैसे हो?
तो सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि जो आप ट्रेनिंग ले रहे हो, ट्रेनिंग उसके बारे में बाद में पूछेंगे। अभी के टाइम पे आपका क्वालिफिकेशन क्या है?
डिप्लोमा इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर
मतलब कि आप इलेक्ट्रॉनिक फील्ड से बिलोंग करते हैं ना?
या।
अच्छा सर, और इससे पहले क्या आपने कहीं पे जॉब किए हैं कि फ्रेशर हैं आप?
मैं एक कंपनी में जॉब कर रहा था। दो साल तक मैंने अंडर ट्रेनिंग मेंटेनेंस इंजीनियर की जॉब पोस्ट पर जॉब किया था बट अंडर ट्रेनिंग था। तो वहाँ पर मुझे कुछ नहीं सीखने को मिला।
मतलब कि आपको ऐसा लग रहा था कि वहाँ पे फ्रेशर टाइप से ही रह गया था ट्रेनिंग के पीरियड पे, तो आपने यहाँ पे आके PLC SCADA के बारे में सीखे।
या।
तो यहाँ पे PLC SCADA सीखने के बाद में आपका जॉब लग चुका है। सही है।
हाँ मेरी जॉब लग चुकी है अभी मेरी ट्रेनिंग कंप्लीट भी नहीं हुई है।
ओके सर, मतलब कि आपका ट्रेनिंग ख़त्म नहीं हुआ, उससे पहले आपका जॉब सिलेक्शन हो चुका है। तो सर यहाँ पे जो सिखाया जा रहा है, ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जा रहा है, उसमें आपको कैसा लगता है कि मतलब कि हर चीज़ें जो सिखाया जा रहा है वो आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है पूरा?
सर यहाँ पर जो सिखाया जाता है बहुत अच्छी तरह समझ में आता है और यहाँ पर सबसे बेस्ट सिखाया जाता है।
तो सर थैंक यू आपका बात करने के लिए और कंग्रेचुलेसन आपका कि जॉब के लिए, नए जॉब के लिए। तो सर जैसे कि मैं अगर यदि इंटरनेट पे सर्च करूँ ट्रेनिंग सेंटर PLC SCADA के बारे में, तो मुझे बहुत सारे ट्रेनिंग सेंटर मिल जाएंगे जो प्रैक्टिकली भी सिखाते हैं, ऑनलाइन भी सिखाते हैं। तो उनका जो ट्रेनिंग सेंटर है और जो आपका ट्रेनिंग सेंटर है, इनमें कुछ डिफरेंस है कि सेम है?
देखिए, डिफरेंस तो बहुत है। सबसे पहली बात, मैं बहुत जग, बहुत सारे ट्रेनिंग सेंटर में पढ़ा चुका हूँ, तो उसकी जो भी कमी है उसको मैंने अपने लैब में पूरा किया है। और देखिए, ट्रेनिंग सेंटर मार्केट में दो तरीके का है। एक ट्रेनिंग सेंटर वैसा है जिसमें जो ट्रेनर है वो सिर्फ ट्रेनर है, कहीं ट्रेनिंग किया उसके बाद वो ट्रेनर बन गया और सालों साल वो वही चीज़ घुमा रहा है।
मतलब ये कह सकते हैं कि उनको प्रैक्टिकली नॉलेज नहीं है, ट्रेनिंग ली है, नॉलेज गेन किया और सिखाना स्टार्ट कर दिया।
और मार्केट में ऐसे इंस्टीट्यूट भरे पड़े हैं। और जो दूसरा ट्रेनिंग सेंटर है, दूसरे ट्रेनिंग सेंटर में क्या होता है कि जो बंदा ट्रेनर है वो ऑलरेडी फील्ड में एक्सपीरियंस है, तो वो ट्रेनिंग आपको यहाँ मिलेगा। मैं अपने बारे में क्या बताऊं, मैं ऑलरेडी 11 साल का एक्सपीरियंस हूँ, तो स्टूडेंट्स को जो मैं बताता हूँ वो सारी फील्ड वाली चीज़ें बताता हूँ। मैं कोशिश करता हूँ कि जितने मेरे दिमाग में मैं स्टूडेंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा दे, दे दूँ।
मतलब जो आपका जो वर्क था, उस वर्क का जो मेमोरी है, जितने भी वर्क किए थे उसका जो एक्सपीरियंस है आप यहाँ पे स्टूडेंट को पूरा का पूरा शेयर करते हैं।
सारी हम जो हम जो ट्रेनिंग देते हैं ना, सारी फील्ड को सोच के देते हैं कि बंदा जाके फील्ड में स्ट्रगल ना करे, उस हिसाब से देते
तो सर यदि किसी व्यूवर्स को आपके पास में आके ट्रेनिंग करना है तो कैसे आपसे कांटेक्ट करेंगे?
हैं। कांटेक्ट करने के लिए आप नंबर हमारा डाल दीजिए, स्टूडेंट्स वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं। हम लोग ऑल टाइम अवेलेबल है, आप जब चाहो कॉल कर सकते हो, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हम कॉल उठा सकते हैं।
यदि आपको इनके द्वारा ट्रेनिंग लेना है तो आपको पूरा डिटेल में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इनका मोबाइल नंबर भी रहेगा, एड्रेस भी रहेगा। यदि आपको कांटेक्ट करना है तो आप डायरेक्टली इनको कॉल कर सकते हैं, सीधा ही सर से बात होगा और सर से जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए वो पूरा का पूरा मिल जाएगा। पर्सनली मैं यहाँ पे आया हूँ, मैं यहाँ पे जो देख रहा हूँ वो बहुत ही परफेक्ट है आपके ट्रेनिंग के लिए। यदि आप अपने करियर में स्विच करना चाहते हैं, यदि आप चाहते हैं कि आपका जो करियर है वो ग्रोथ हो उसमें, तो आप यहाँ पे आके ट्रेनिंग ले सकते हैं। अच्छा दोस्तों, जो सर का कॉन्टैक्ट डिटेल है वो पूरा का पूरा मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
साथ ही साथ में यदि आप चाहते हो कि सर का कुछ डेमो क्लास तुरंत लेना, मतलब कि यदि आप जानना चाहते हो सर कैसे पढ़ाते हैं, किस प्रकार से पढ़ाते हैं, तो सर का कुछ यूट्यूब वीडियोस भी है जिसको आप यदि चाहो तो देख सकते हो। वीडियो को देखने के लिए यहाँ पे जो वीडियो आ रहा है इस वीडियो पे क्लिक करिए और देख लीजिए। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।